Hello and welcome to CodinGunda. आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ये कैसे हम लोग Python का प्रयोग करके email भेज सकते हैं किसी को। तो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल को Subscribe नहीं किए तो चैनल को Subscribe कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। देखिए हम लोग अपने इस सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में मैंने एक फाइल बना लिया है send mail dot P Y. अभी हम लोग को क्या करना है कि हम लोग को एक email सेंड करना है, तो हम लोग एक लाइब्रेरी का यूज करेंगे, इसका नाम है smtp लाइब्रेरी। इसे डाउनलोड करके एक्सटर्नली इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले से ही Python में बिल्डिंग आता है। तो हम लोग को इम्पोर्ट कर लेना है, import S M T P L I B. S M T P library को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। अब हम लोग को क्या करना है, दूसरा स्टेप की देखिए हम लोगों को एक सर्वर क्रिएट करना है। हम लोग जब email भेजेंगे तो क्या होगा, हमारे कंप्यूटर से वो सर्वर पे जाएगा, सर्वर से वो फिर दूसरे के email बॉक्स में, दूसरे के सिस्टम पे चला जाएगा, अपने क्लाइंट पे चला जाएगा बेसिकली। तो हम लोग एक सर्वर क्रिएट करेंगे, तो लिखेंगे server, server is equal to S M T P lib dot capital में smtp. इसमें हम लोग को दो आर्गुमेंट पास करना है। पहला आर्गुमेंट होगा हम लोग का सर्वर का नाम, जिसे मैं अभी email का gmail का यूज करने वाला हूं, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा S M T P dot gmail dot com. मैं gmail का यूज कर रहा हूँ इसलिए मैं gmail S M T P dot gmail dot com मैंने लिखा, और कॉमा देके हम लोग पोर्ट नंबर बताएंगे। तो इसका पोर्ट gmail का बेसिकली पोर्ट फाइव एट सेवन लिखना है हम लोग को, तो फाइव एट सेवन ये हमने पोर्ट लिख दिया। अभी हम लोग का सर्वर यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। लेकिन देखिए जब भी हम लोग डेटा इंटरनेट पे भेजते हैं, इंटरनेट से हम लोग का डेटा ट्रेवल करता है, तो हम लोग का डेटा सिक्योर वे में ट्रेवल करना चाहिए। इसलिए हम लोग स्टार्ट टीएलएस फंक्शन को कॉल करेंगे। स्टार्ट टीएलएस मतलब ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी, नेटवर्क पे बेसिकली ये सिक्योरिटी को मैनेज करता है, हमारे सिक्योर वे से डेटा को ट्रांसफर करता है। तो हम लोग लिखेंगे server dot start start T L S. हमने स्टार्ट टीएलएस फंक्शन को कॉल कर दिया। अब हम लोग को भाई सिक्योर सिक्योर हो गया है पूरा साइट, हम लोग का सर्वर भी क्रिएट है। अब हम लोग लॉगिन करते हैं, हम लोग सर्वर से कनेक्ट हो चुके हैं, तो अब हम लोग लॉगिन करते हैं। तो मैं लिखूंगा सर्वर डॉट लॉगिन, और पहले आर्गुमेंट में हम लोग को देखिए यूजर नेम डालना है, मतलब हम लोग का email आईडी डालना है। तो मैं यहाँ पे अपना email आईडी डाल देता हूँ, coding unda at the rate gmail dot com. तो मैंने coding unda at the rate gmail dot com अपना email आईडी डाल दिया। अब हम लोग यहाँ पे password डालना है। देखिए अगर आप यहाँ पे नॉर्मल अपना password डाल दीजिएगा कोई भी, तो वो सिक्योर नहीं होगा। हम लोग इसमें अपना नॉर्मल password क्यों डालिए, कोई भी हमारे अकाउंट पे लॉगिन कर सके। इसीलिए गूगल जो है बहुत ज़्यादा सिक्योर है। तो एक बहुत ज़्यादा अच्छा सेफ्टी फीचर को इसने इंट्रोड्यूस किया, गूगल ऐप password. तो सबसे पहले आपको गूगल डॉट कॉम ओपन करना है, इसे ऐसा इंटरफेस खुलता है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और अकाउंट्स में जाना है अपने। मेक श्योर कि आप उसी email से लॉगिन हो। देखिए मैं अगर यहाँ पे आपको दिखाऊं तो मैं coding unda at the rate gmail dot com से ही लॉगिन हूँ, मैं इससे लॉगिन हो चुका हूँ। अब हम लोग सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पे सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे और देखिए आपको यह ध्यान देना है कि आपका टू स्टेप वेरिफिकेशन इनेबल होना चाहिए, तभी ये ऑप्शन आएगा। तो सबसे पहले आप टू स्टेप वेरिफिकेशन को इनेबल कर लीजिए, उसके बाद ऐप password नीचे में दिया है इस पर क्लिक कर दीजिए। देखिए यहाँ पे password मांग रहा है तो यहाँ पे अपना password डाल दीजिए।
मैंने password डाल के इंटरफेस कर दिया है। देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। अभी हम एक भी password हमने जनरेट नहीं किया, तो हम लोग यहाँ पे password अपना जनरेट करेंगे। तो सबसे पहले सिलेक्ट ऐप करेंगे। इनमें से कोई किसी भी ऐप के लिए हम लोग अपना password नहीं बना रहे, अलग ऐप है तो हम लोग कस्टम अदर पे क्लिक कर देंगे। हम लोग मान लीजिए python मेल, हम अपने ऐप का नाम python मेल रखता हूँ। आप कुछ भी रख सकते हैं, कोई ऐसा जरूरी नहीं है कि यही नाम रखें आप। देखिए हम लोग का यहाँ पे email आईडी क्रिएट हो गया और देखिए ये आपका password यहाँ पे दे चुका है। इस password को मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और इस password को मैं यहाँ से डन क्लिक कर देता हूँ और इसको मैं बेसिकली यहाँ पे password के सेक्शन में इसे पेस्ट कर दूंगा। हम लोग को अब अपना ओरिजिनल password नहीं देना पड़ा, गूगल ने हमें सिक्योर वे में बता दिया। तो देखिए अब हम लोगों ने पहले तो smtp को इंपोर्ट कर लिया, server भी क्रिएट कर लिया जिसे हम लोग भेजेंगे, smtp server से कनेक्ट कर लिया एक तरह से आप कह सकते हैं। server.starttls मतलब ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी को भी हमने इनेबल कर दिया और हमने लॉगिन भी कर लिया अपने email अकाउंट से। अब हम लोग का काम है कि हम लोग email सेंड करें, तो हम लोग लिखेंगे server dot send email, send mail, send mail function को कॉल करेंगे। और देखिए फ्रॉम कहाँ से भेजना है, तो फ्रॉम हम लोग को CodinGunda at the rate gmail dot com से भेजना है, तो हम लोग इसको CodinGunda at the rate CodinGunda at the rate gmail dot com कर देंगे, gmail डॉट कॉम। और हम लोग को किसके पास भेजना है, तो मैं अपने दूसरे अकाउंट पे भेजना चाहता हूँ Rajtosh Ranjan at the rate gmail dot com, Ranjan at the rate gmail dot com. और हम लोग का यहाँ पे तीसरा जो आर्गुमेंट है यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, मैं ड्रैग करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे मैसेज। तो यहाँ पे हम लोग मैसेज में लिख देते हैं hi this is Python, this is Python मैंने मैसेज यहाँ पे भेज दिया। अगर अब हम लोग इसको रन करते हैं कंट्रोल बी प्रेस करके, देखिए मैं इसे लाइन चेंज करके आपको दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। कॉमा के बाद आप लाइन चेंज कर सकते हैं python में। देखिए यहाँ पे आपको अच्छे से दिख रहा है, हमने टू email में CodinGunda at the rate gmail dot com से हमें भेजना है, जिससे हम लोग लॉगिन कर चुके हैं। और password किसको भेजना है, तो हम लोग Rajtosh Ranjan at the rate gmail dot com भेजना चाहते हैं। और हाय दिस इज Python ये हम लोग का मैसेज है जो email हम लोग को करना है। कंट्रोल बी प्रेस करता हूँ मैं, देखिए यहाँ पे रन हो चुका है। यहाँ पे लिखा रहा है कि फिनिश इन 5.2 सेकंड, मतलब रन हो चुका है। अब हम लोग अपना email चेक करते हैं, तो देखिए यहाँ पे मैं अपने इस email से लॉगिन हूँ। अब मैं अपना email यहाँ पे gmail खोलूंगा अपने दूसरे email से, तो यहाँ पे लिखता हूँ gmail डॉट कॉम। तो देखिए मैं यहाँ पे अपने Rajtosh Ranjan at the rate gmail dot com वाले email से लॉगिन हूँ और यहाँ पे देखिए हम लोग का email आ चुका है। मैं इसे खोलता हूँ, देखिए हाय दिस इज Python जो हमने मैसेज लिखा था वहीं आ चुका है। अब जितना मैसेज जितना email भेजना चाहें आप इससे भेज सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।